अरे यहां पर क्यों लेकर आएए एक्सक्यूज मी गाइनकलॉजिस्ट है क्या सॉरी मैडम आज फीमेल डॉक्टर नहीं बस मेल डॉक्टर है क्या हुआ है कौन है नाम बताएंगे प्लीज वन सेकंड महिश सर है श्रीकान सर है सुबबराव सर है सुबबराव जी का अपॉइंटमेंट दीजे ओके मैडम रूम नंबर थ्री में जाईए अले क्या हुआ बताएए क्या परेशानी है बताना प्रॉब्लम किसको है आपको या आपको मुझे है तो आप ज़रा बाहर वेट कीजिए ये बताने में थोड़ा हिज की चाहा रही है नहीं नहीं रहने दो ममी को ठीक है तो बताओ देखो वकील और डॉक्टर से कुछ चुपाना नहीं चाहिए बताओ क्या प्रॉब्लम है वो वैसे अभी वो थोड़े छोटे हैं ना छोटे हैं आख हैं ओ ओके आई अंडरस्टेंड एक्चुली उन्हें बिक साइज में लाने के लिए ट्रीटमेंट हो सकता है लेकिन थोड़े हेल्थी शूज आएंगे तो ये अच्छा नहीं रहेगा कोई बात नहीं दूसरा अप्शन है क्या है मतलब अभी मार्केट में मिलते हैं रेडी मेड नेच्टरल दिखेंगे किसी को पता नहीं चलेगा तो आपको जिस साइज का चाहिए उस साइज का आपको मिल सकता है वो आपको मेडिकल स्टोर में जाएंगी तो मिल जाएगा थेंक्यू डॉक्टर क्या बात है आज तो बहुत खुश लग रही है पता लगाओ देखते हैं मुझे नहीं पता तुम्हीं पता यह क्या बाई यह कैसा बदलाव है प्रकतिकानियमने बाई आपको मिल आट है एटे बसे आप टोगोगद के लिड़ा एकटेन है कर दो हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है माँ माँ खाने के लिए कुछ बना है क्या टाइम हो गया है ना स्कूल नहीं जाना है क्या अज भाईया कॉलेज जा रहे है ना मतलब अगर वो कॉलेज जाएगा तो तू स्कूल नहीं जाएगी क्या चल ठीक है सारे कपड़े ठीक से रख दिया है ना हाँ कपके माँ ये क्या है माँ बैग में सारे कपड़े क्यू नहीं है क्या हो भाईया सारे कपड़े नहीं है माँ अपनी बेहन से ही पूछ ले इसी नहीं सारे कपड़े रखे है सारे कपड़े तो यही है कहां सारे हैं, जादा मुद बोला अगर मैं सारे कपड़े रख दूँगी तो आप भी पापा की तरह लोट कर नहीं आओगे पापा हमारे लिए ही तो वहां मैनद कर रहे है इस साल जरूर आएंगे वो, तुम दुखी मत हो और मैं तो यहां आता रहूँगा ना, परिशान मत हो चलता हूँ मा, बसका टाइम हो गया, निकलता हूँ ठीक है बेटा बाई मा मन लगा कर पढ़ाई करना हाँ बेटा, हाँ बेटा अपना ध्यान रखना हाँ, और खाना समय पे खा लेना ठीक है बेटा बेटा, समभल कर जाना, ठीक है बात रोको उसे यार, गाउं से कॉलेज जा रहा हूँ, ये सोचकर मुझे बहुत दुख हो रहा है मुझे तो रोना भी आ रहा है पहली बार हम लोग गाउं छोड़के जा रहे हैं तो ये सब तो होना ही है चलो चलते हैं इए, वो कहां से लाया? अरे, ये मेरा है, मुझे दे दे यार नहीं, मैंने ही दुँआ, ये देना है ये बॉल्डाव नहीं दुँआ, बसकर, हमेशा लड़ते रते हो चलो जल्दी भास आगी यार उसे जल्दी, भागे सर हैद्राबाद के लिए टिकेट वहाँ उस तरफ मिलेगा इससे पहले तो यहीं कहीं मिलता था ओके अंदर आईए ठीक है यह सीट मेरी है आपका 25 नमबर है सर पीछे जाएए ओ सर यहाँ पर आईए अच्छा वो है यही आपके सीट बैग यहाँ पर रख दीजिए थैंक यू आपे है दरबाद जा रहे है नहीं सर वो मूफली बीचने वाले आएंगे न तो खरीद कर खाने के लिए आया हूँ हाँ बीटी हाँ पापा निकल गया बस में बैठा हूँ ठीक है समल कर आना थीक है समल कर आऊंगा तुम अपना ख्याल रखे है रखता हूँ मेरी बेटी है नाराज हो गया क्या मुझे मजाग करने की आदत है सफर आराम से कटेगा आप बुरा मत मानियेगा एक मिनट हाँ खालूंगा बीच में कहीं बस रुकी तो खालूंगा तुम खालो ठीक है ना हाँ ठीक है ठीक है ठीक है भाई फिर से बेटी ने फोन किया वो हैदरबाद में पढ़ती है सर पता नहीं आज कल के बच्चे अपने आपको क्या समझते हैं ऐसा लगता है जैसे हमको कुछ पता ही नहीं है बस साफधानी वरतने के लिए कहते रहते हैं हाँ बेटी वाटर बाटल तुम依ा घर से लेकर निकला था रख लिया है तुम फिक्र मत करो ठीक है ठीक है रैट बेटी थी अपकी हम से दूर हैदराबाद में पढ़ा रही है ना फिक्र करती है बेटी की उम्रे 7 साल की होगी ना अरे 7 साल की नहीं है सर 17 साल की है वो आप ऐसा कह सकते हैं कि उसके साथ मेरा रिष्टा अठारा सालों से है आप पी क्या सर बेटी को पैदावें सिर्फ सत्रा साल हुए है तो अठारा सालों का रिष्टा कैसे हो सकता है है ना जब से वो अपनी मा के पेट में थी तब से उसके साथ रिष्टा है रंगारेश्वर कैसे हो पापा मेरी लाडली बेटी पापा क्या लायो गाजर लेकर आया हूँ ठीक है ना चलो आजाओ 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 जाकर दादी के पास बैठो धनिया थोड़ा सूख गया है उसे भिगा दो हॉस्पिटल गई थी क्या हॉस्पिटल गई थी क्या पूछने पर जवाब क्यों नहीं दे रही है मा डॉक्टर ने क्या कहा और क्या कहेंगे कहा बच्चा और मा सही सलामत है अरे ये तो खुशी की बात है ना शकल ऐसी बना रखी जैसे कोई मर गया हो इसमें क्या खुशी की बात है फिर से लड़की ही है अरे क्या फरक पड़ता है मा सही सलामत है ना फिर से लड़की हुई तो क्या हुआ इससे पहले भी तो लड़की पैदा हुई दोबारा गर लड़की होगी तो क्या अच्छा होगा वन शागे बढ़ाने के लिए लड़का चाहिए होता, यह तो तुझे पता है न? मा, उसके बार भी लड़का ही पैदा होगा, इसकी क्या गैरेंटी है? लड़की हो या लड़का खून तो मेरा ही है न? मा मुझे बच्चे चाहिए लड़की हो लड़का क्या फर पड़ता है अरे पगले कल कोई लड़कियां शादी करके अपने ससुराल चली जाएंगी फिर तुझे संभालने माला कौन होगा आज मैं खुश हूँ क्योंकि तू मेरे साथ है तेरे भले के लिए ही कह रही हूँ वैसे भी दुनियादारी के बारे में तुझे पता ही क्या है मैंने बहुत दुनिया देखी है इसलिए समझा रही हूँ अभी भी समझ जाए मा कल मुझे खाना देने वाला नहीं होगा इसलिए मैं आज बच्ची को मार दूँ क्या मैं आपका बेटा हुमा यही नहीं अगर मेरी पांच बेटिया भी हुई तो मैं उन्हें खुशी से पा दूँगा बड़ी होने के नाते जो कहना था मैंने कहा दिया अगर नहीं सुनना तो तेरी किस्मत आजा मैं ये चाहूं ओरे लाला तू ही तो है सपना अब तो मेरा जब दिल ये धड़के तू कुछ तो कहे ओ लला मेरे अब आएगा दिल ये सोचे सुन नेरे मचे कह दू कैसे तुम समझो ना मैं तेरे में हर तक सभू और तुछ पे सारी खुश आवार दू ना ना मैं न जानो ये क्या हुआ मैं कुछ ना संजी ये जो हुआ मैं कुछ आएगा ये है कैसी खुशी कैसे तुम को भूलो तुझसे घर था भरा ओ बिटिया कैसे न तुझको ढूलो जाने कहां पे हो तुम रबने स्वर्ग में है तुझको रखा मैं मांगो तुआ अब तुझे कोई गम आए ना मैं तुझको बिल्टा कैसे अब भूलो तुझे मैं कैसे पुखारू तुम दिन मेरा दिन मारिना ना ना मैं न जानो ये क्या हुआ मैं कुछ ना समझी ये जो हुआ दिन में सचे सुन में न तंचे के लिए कैसे तुम समझा मैं तेरे दिन में हर तुझे सुन और तुझ पे जारी होश्यार आपकी बेटी से ज्यादा मैनस तो आप में दिखाई दे रहे हैं आपके सामने की चेर्स खाली पड़ी है ना तो बेट जाएए नो मैडम मैने कहा ना बेट जाएए वाट इस देस प्रोग्रेस कार्ट है मैडम ये तो मुझे भी पता है पर इसके अंदर क्या है मार्क्स मैडम मतलब कितने है मतलब मैडम Math, Science, Social, English किसी भी सब्जेक्ट में पासिंग मार्क्स हैं क्या कम से कम इसे हिंदी में तो पासिंग मार्क्स लाने चाहिए ना ओके मैडम खयाल रखूँगा दोबारा ऐसा ना हो क्या खयाल रखेंगे अटेंडेंस भी ठीक नहीं है इसकी किसी न किसी बहाने से रोज छुट्टी लेती रहती है मैडम, दोबारा ऐसा बिलकुल नहीं होगा अगर दोबारा ये सब रिपीट हुआ I will take serious action आप फिकर मत कीजे मैडम अबसे हफते में सातो दिन आएगी ये सारी, संडे हॉलिडे है न छे दिन स्कूल आएगी मैडम ओके, अब आप जा सकते हैं ओके मैडम डादी, दोबारा गेम्स, फिल्म्स, गाने ऐसा कुछ कहा तो देखा आपके वज़ा से प्रिंसिपल के सामने सर शुकाना पड़ रहा है शा तो बारा से अगर आप आफिस से लीव लेंगे तो मैं चप नहीं रहूंगी संडे को भी आपको आफिस जाना पड़ेगा मेरी पूरी स्टडी साब डिस्टर्ब कर रहे हो अरे, मैंने क्या किया है ये सब आपकी वज़े से, आपकी वज़े से हुआ है हेलो एक बार तु मुझे उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आया इसमें क्या है सर, उसने कोई गलत ही कियोगी तो आपको गुस्सा आ गया नहीं, उसने कहा स्कूल जाना है स्कूल जाने में गलत क्या है पागल हो क्या, वो स्कूल जाएगी तो मैं किसके साथ खेलूँगा तो आपने उसे स्कूल नहीं भेजा आप सच में पागल हो, अगर वो तब स्कूल नहीं जाती तो आज कॉलेज में होती क्या वो ओ, पॉइंट है क्या हुआ इतना लेट कैसे, साइकल पंचर हो गई थी, हर रोज कोई ना कोई बहाना करके लेट करती है यह टेस्ट करो नहीं, तुम्हारी तरह चोटी बच्ची नहीं हूँ मैट्स का हूमवा कमप्लीट हो गया क्या तुम्हारा? मेरा अब तक हुआ नहीं हाँ पर तू चेक कर ले ना, तेरा काम हो गया होगा तो मैं कर लो क्या आल है, इसे देखते है मेरा भी मन कर रहाए हुлом होगoking क्या है क्या है, रोज मुझे देखकर कमेंट करते हो क्यों उसकी तरफ क्यों देखते हो, मेरी तरफ क्यों नहीं देखते है मैं सुन्दर नहीं हूँ, क्या पर तो क्यों ? Suzanne जाने देना वो सब नहीं, तुझे अभी बताना पड़ेगा दादी मा मुझे में कुछ कमी है अकल की कमी है सच में, तुमसे पूछना ही बेकार है मुझे मेरी बेकार ले बेकार है अरे आओना माजरा, अरे क्यों लेके जारी है मुझे, अरे बाप तो बता क्या है, कहां लेके जारी है, बताना, हर्शिता मुझे घर में बहुत काम है कहां जाना है, बताओ तो, क्या लड़की है तू, ख्रीक से बैठो ना, अरे यहां पर क्यों लेकर आईए, अरे आओ माँ बताती हूँ, excuse me, gynecologist है क्या, sorry मैडम, आज female doctor नहीं, बस male doctor है, क्या हुआ है, कौन है, नाम बताएंगे प्लीज, one second, महिश सर है, श्रीकान सर है, सुबराव सर है, और रमेश सर भी है, सुबराव जी का अपॉइंट में दीजे, अरे, क्या हुआ, बताएंगे, क्या परेशानी है, बता ना, प्रॉब्लम किसको है, आपको या आपको, मुझे है, हाँ, तो आप ज़रा बाहर वेट कीजिए, ये बताने में थोड़ा हिच्च की चाह रही है, नहीं, नहीं, रहने दो मामी को, ठीक है तु बताओ, देखो, वकील और डॉक्टर से कुछ चुपाना नहीं चाहिए, बताओ, क्या प्रॉब्लम है, वो, वैसे, अभी वो थोड़े छोटे हैं न, छोटे हैं, आख हैं, ओ, ओके, ओके, आई अंडरस्टेंड, एक्चुली, उन्हें बिक साइज में लाने के लिए, ट्रीटमेंट हो सकता है, लेकिन थोड़े healthy issues आएंगे, तो यह अच्छा नहीं रहेगा, कोई बात नहीं, दूसरा option है, क्या है, मतलब अभी market में मिलते हैं, ready made, natural दिखेंगे, किसी को पता नहीं चलेगा, तो आपको जिस साइज का चाहिए, उस साइज का, आपको मिल सकता है, वो आपको medical store में ज ठेंक यू डग्टर, क्या बात है, आज तो बहुत खुश लग रही है, पता लगायों, देखते हैं, मुझे नहीं पता, तु मैं पता, तुमीं पता है, यह कैसा बदलाव यह प्रकृतिकानिया में है कर दो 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 मा खाने के लिए कुछ बना है क्या टाइम हो गया है ना स्कूल नहीं जाना है क्या अज भाईया कॉलेज जा रहे है ना मतलब अगर वो कॉलेज जाएगा तो तू स्कूल नहीं जाएगी क्या चल ठीक है सारे कपड़े ठीक से रख दिया है ना हाँ कपके मा यह क्या है मा बैग में सारे कपड़े क्यू नहीं है क्या हो भाईया सारे कपड़े नहीं है मा अपनी बहन से ही पूछ ले इसी नहीं सारे कपड़े रखे है सारे कपड़े तो यही हैं कहां सारे हैं, जादा मुद बोला अगर मैं सारे कपड़े रख दूँगी तो आप भी पापा की तरह लोट कर नहीं आओगे पापा हमारे लिए ही तो वहां मैनद कर रहे है इस साल जरूर आएंगे वो तुम दुखी मत हो और मैं तो यहां आता रहूंगा ना, परिशान मत हो चलता हूं मा, बसका टाइम हो गया, निकलता हूं ठीक है बेटा बाए मा मन लगा कर पढ़ाई करना हाँ बेटा, हाँ बेटा अपना ध्यान रखना हाँ और खाना समय पे खा लेना ठीक है बेटा बेटा, समभल कर जाना, ठीक है मत रोको उसे यार, गाहों से कॉलेज जा रहा हूं ये सोचकर मुझे बहुत दुख हो रहा है मुझे तो रोना भी आ रहा है पहली बार हम लोग गाहों छोड़के जा रहे हैं तो ये सब तो होना ही है चलो चलते हैं मेरा मुझे दे यार मैं नहीं दुआ यार मैं जीन दूना यार महिं आहां पासकर यार हमेशा लड़ते रहते हो चलो जल्दी हें बस आगई यार कहते जल्दी बागे अधिल कई रुको जड़ यार चल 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 जल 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 आजा आजा पाई तुम्हारा आईडी काट कहा है सर वो दिखाओ मुझे हाँ ओस्टिल में भूल गया सर क्या कहा भूल गया अलजाइमर हुआ है क्या हाँ एई जी सर ओ पी भवन इंटर सेकेंड ये जिस कार्ट के बारे में तुम बोल रहे थे भूल गया वो तो यहां मिल गया यह वही है न सो हॉस्टल में कार्ट भूल गये यह बात जूट थी न नहीं नहीं सर तो फिर ये कार्ट तुमने कहां खोया था और ये मेरे हाथ में कैसे आ गया जरा बताओ सर ये कार्ट कहां गुम हो गया मुझे सच में इस बारे में कुछ नहीं पता है नहीं पता नहीं सर मैं बताओं क्या सर क्लास मिस करके और इस बात का ध्यान रखते हुए कि ये किसी को बता ना चले वाडन की नजरों से बच कर तुम बगल के ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे थे तो ये वहीं गिर गया था सेर में वहां पर नहीं गया था पता नहीं ये काट वहां कैसे पहुच्किया सर नहीं नहीं पता ये तेरे तुन्हें दूसरी बार जूट बोला नहीं सर बिलकुल नहीं अब तुसे बात करके कोई फादा नहीं अपने पैरेंट्स को लेकर आ सर सर प्लीज सर ऐसा मत कीजिए रोने से मुझे बहुत चीड है इस कॉलेज में बच्चे अड्मिशन लेते हैं रेंक लाकर आइंस्टेन और न्यूटन बनने के लिए समझे ना कि यहां पर तेंदुलकर और गांगुली बनने के लिए यह स्पोर्ट्स कॉलेज नहीं है जो तुम बेवजा का खेल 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 रहे हो इस इस रेंकर कॉलेज I want only ranks इस इस नंबर वन कॉलेज always I want to be number one कॉलेज in this state understand हाँ रोको रोको यही रोक दो आजा बिटार आओ आजा सर जैन सर रख लो तुम एक बार इस कॉलेज में अड्मिशन हो गया ना तो पीजी करके बाहर आना यही रुको बेटा सर new joining है इस counter पर सर application यह लेजी सर सुनिये यह application ज़रा application बरना है यहाँ student का नाम और यहाँ sign करके दे दीजिये ठीक है थैंक्यू सर हाँ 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 सर यह लीजी application सब हो गया बिटी application form भर दिया मैंने वो तुम्हे class दिखा देंगे ठीक है ना मैं अब जाओं डरने की जरुवत नहीं है चलता हूँ बिटा ओकी पापा पापा हाँ क्या हुआ क्या हुआ बिटी पापा फिर कब आओगे जब बुलाओगी तब आ जाओंगा मैं रात में राजमंड़ी से बस में बैठ गया तो सुबह तक हैद्राबत पहुँच जाओंगा हाँ पर कल उतरते ही फोन करके मुझे बुला मत लेना मुझे कोई परिशानी नहीं है पर तेरी मा शांत नहीं रहेगी हम दोनों को थपड लगाएगी समझ गई ठीक है ना अब मैं चलू रोना मत बाई स्माइल स्वारी कितना अच्छा है नहीं अच्छा कर दिया था क्या अच्छा कर दिया था क्या अच्छा है अच्छा मुझे नोट्स दें ठीक है ना एक एडमिशन फॉन दीजे और हॉस्टल का भी दो आर दीजे ना अच्छा मेरी राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है यार कोई देखने वाला नहीं है कुछ नहीं होगा चुप रहा है अरे दू फिलब कर दे यार बसकरो तुम दुरो मुझे दो मैं फिल कर दूँगा अरे प्लीस यार मेरा फिल अरे करते अपना फॉर्म फिलप करा रहा है देख लूगा तुछे यह तरी डेट ऑफ बेर्ध क्या है? 16 जून 1986 यह आज की डेट देट अज़ आज मीरा बर्ध पूछ रहा हूं हां सेम डे है आज मेरा बर्डे है यार एज? 16 नहीं यार 17 है 16 है आरे बोलाना 17 है 16 है ए शोर क्यों में चार रहे हो अरे यार क्यों शोर कर रहा है यार ये बोल रहा है है मेरा पन कहां गया पन पन कहां चला गया ए वहाँ देख ये मेरा पन है ये मेरा पन है चलो चलते है क्या हुआ न्यू एड्मिशन हो हां ये है तुम्हारा बेड थांक यू हाई मेरा नाम हर्षिता है हाई सरिता ये है गीता हाई हाई और ये है रोहिनी हाई हाई कहां से हो राजमंडरी से हो और तो ये हैदराबाद लोकल से है मैं गुंटूर की हूँ और ये कर्नूल की ओके गाउं से कोई फरक नहीं पड़ता हम सभी हॉस्टल में मिले ये ही बहुत है बस तुमसे एक साल पहले ही मैं यहां आ गई थी पर तुम्हें एक बात बतानी है एई क्या बात बतानी है तुम्हें जानते हैं और तुम जूनियर्स ये बात अच्छे से समझ लेना अगर मेरी नजरों में धूल जोकने की कोशिश की या अगर मुझे बताए बिना यहां से बाहर जाने की कोशिश की तो फिर तुम्हारी मौत पक्की फास कर बोईस से दूर रहना आसपास में हॉस्टल्स ही ह पाकिस्तान और इंडिया बॉर्डर के गेट की तरह हमारे और उनके बीच में एक दिवार है बी कैफुल हाँ हर्शिता हलो पापा कैसी हो बिटी मैं बिलकुल ठीक नहीं हूँ यहां का हॉस्टल का खाना बहुत ही बेकार है अच्छा मैं तुम्हारी मां से बात कराता हूँ रुको हलो पापा बोलो बिटी पापा आप कब आओगे मुझे तो यहां नर्क जैसा लग रहा है तुम्हें देखे बिना मैं भी नहीं रह पा रहा हूँ दो दिन में आ जाओं मैं कल भी आपने यही बोला था मुझे यह हॉस्टल पसंद नहीं आपको तो मैं गाह में पढ़ लू है कि अ यह ऌधर में बॉल डेखे छुआ जिता ने देखे अट ने देखे यह न ने देख यहां थाट पतंग अ कोई गुना है क्या बस मजे के लिए उड़ा रहा है अँष्ण देल देले देल यहार अइजल देल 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 जलीद देल दो अजलिदी अशे यहारी, वह अहारी है कि वह सबोष्टल में अब inanently को जले है हेई पतन्ग, पतन्ग, कहा है? पगड़ो न, पड़ऑ ने, पड़्यों को पगड़ो, अब्दो आबि यह वारे, मेरी मुझे अरे, मेरी उख बड़ा, अ Mean मेरी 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 यह हमारी है मेरी मेरी अरे सुन्ना जराए देरा इसे पकड़तो अरे अबे ठीक कर रहा हुबे अरे बाब का नौकर हुँँ क्या बूरी जिन्दिगी तुझे दूसरों पर निर्बर रहना है क्या अपना काम खुद से नहीं कर सकता है अरे भाई तुटना गुस्सा क्यों हो रहा है हम सब दोस्त एकी तो है चाहिए तो पैसे दे दूँगा यार अरे मेरे उधार के पैसे दे तो जणा यार अभी तो वो मेरे पास नहीं है अबे दे यार तू करेगा इस तरी अरे बाब्र ये लो ये ले बगाड़ अब तो इस तरी घर अबे तेरी तो राम सुनना सुबा सुबा मैंने मा को फोन किया था गाउं में सब लोग अच्छे हैं पर वो पूछ रही थी तुम लोग घर का बाओगे कॉलेज अभी शुरू भी नहीं हुआ है और तुझे इतनी जल्दी घर भी जाना है घर जाने में गलत क्या है है हाँ है किस गाउं से हो करीम में घर और तू तीनों एक ही गाउं के हैं अच्छा तीनों को साथ में रहना था इसलिए साथ में अडमिशन लिया है तुम यह क्या कर रहे हो हां सब के सब नालायक कहीं के तुम लोग क्या कर रहे हो वो में उपर हां पढ़ रहे थी सर सब के सब नालायक है हां हर्शिता हां पापा आज हम यहां से निकल रहे हैं पापा यहां मुझे कोई परिशानी नहीं है आप एक बर फिर सोच लीजे अब मैं क्या सोचूँ सोचना तो तुम्हें है ना वो फर्स दिन कोई फ्रेंस नहीं थे ना इसलिए ऐसा लगा क्या है हलो मा आने के लिए बार-बार फोन क्यों कर रही हो होस्टल में मन नहीं लग रहा क्या बाकी लोग भी तो रहते हैं ना होस्टल में यहां पर अगर आ गई ना तो तुम्हारी पढ़ाई तो हो चुकी मन लगा कर पढ़ाई करो तुम्हारे और तुम्हारे पापा का मैं नहीं आउंगी, शादी करवाएंगी कट कर दिया तुम्हारी वज़े से वो बिगड़ती जा रही है खाओ इडली रहीं आउंगी हुआ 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 है बुर्माणिंस्टूद्सूद्स प्लीस प्लीज टाओ थैंक यू सर्व तोडेविश्च बीजिए बाफ टॉपिक आफ दीवलॉप्मेंट इन डॉक्षर ऑफ अम्रियोसेक नौत दॉपन देना यार नहीं आर मेरे पास एक ही पहन है क्यों एक और लाता तो मर जाता क्या तुझे क्या मतलब है हां एक सर देख रहे है हम दा फ्लेवर इस रिप्रोडेक्टिव आफ एंगियो स्पाम अरे एक यार आज हमारे होस्टल में अंडा करी बनेगा यार तुझे कैसे पता सुभा में ने अंडे उबालते में देख लिया तुझे बोल रहे हैं तीनों खड़े हो जाओ क्या बात कर रहे थे तुम तीनों यह कह रहा था सर कि आज हमारे होस्टल में अंडा करी बनने वाला है इन यहां पराओ रहा है सो तेरी पचे से भुए है जो पढ़ा रहा हो वह सेने के बजा है कौन सी कौरी कौन सा राईस यही सब सोचने के लिए यह आते हो आज से तुम तीनों एक सेक्शन में नहीं बैठोगे तीनों अलग अलग बैठोगे तेरा A-section तेरा B-section तेरा C-section त बाए गार जा रहा है बाए सर कौन सा सिख्षन है उन दोनों के ए भी सेक्षन और मुझे सी सेक्षन में जाने के लिए आपने ही बूला था सर यही रिखा पता नहीं होगा है पढ़ने के लिए silence H2O contains two hydrogen atoms and one oxygen atoms the hydrogen bond is an attractive interaction between thank you madam why are you late go and sit there okay so where were we I was saying H2O contains two hydrogen atoms and one oxygen atoms you all have a note yes ma'am and you no ma'am give me some notes please Harshita give me thank you okay students that's all for today okay ma'am thank you ma'am go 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 कोई बात नहीं मैं वेट कर लूँगी चलो ना होस्टल के लिए लेट हो जाएंगे बस हो गया एक मिठा कोई बात नहीं मैं कल ले लूँगी ठीक है क्या भाई इतना सीरिस हो क्या लिख रहा है पास हो कर रहा है अबे ऐसा खुछ नहीं है कल सुब उस लड़की को ये नोटबूक वापस कर रही है लड़की को लड़की को या यार क्या कर रहा है क्या कर रहा है हरशिता भाई लड़की ने तुम्हें नोटबूक दिये इसका मतलब मामला सेट है हमें तो किसी लड़के ने नोटबूक नहीं दी और तुझे लड़की ने दे दी उसने बस नोटबूक दी है मुझे उसने तुझे दी तो है ना यार, हमें तो वो भी कोई नहीं देता अरे यार, हम लोग एक ही क्लास में नहीं है तो अच्छा नहीं लग रहा है कल से किसी तरह तेरी क्लास में आ जाएंगे क्या भाई, आज तो बहुत सोच रहे हो ऐसा कुछ नहीं यार कहीं किसी ने तुम्हें I love you तो नहीं कह दिया अरे इनको ए, क्यों, मुझे कोई नहीं कह सकती क्या ए, ये बस बातों का ही किंग है क्या भाई, लड़कियों से नस्दीक या है तो मेरी ही, लेकिन अजानक कोई बीच में आ गया यार छे, इसी बात का दुख है ये है, समझा, तू भी न कहाँ चलिए ओ लड़की तुझे देख रहे है यार नोटबुक कहा है यार उस लड़की की नोटबुक मैंने कहां रगए कौन सी जिससे रात में लिख रहा था हो आली चार दिन तुझे परिशान करने के लिए नोटबुक होस्टल में चुपा दी थी है ये लोग यहां क्या कर रहे है कला के दे दूँगा, प्लीज लाना भूल गया, कल पक्का दे दूँगा एई, जड़ा देख के बात कर वो मेरी है मेरी लवर हमारी क्लास में कम से कम तस लड़किया है लेकिन एक भी ऐसी हो तो काफी है गुद मॉर्ण गुद मॉर्ण गुद मॉर्ण सिट आउन, सिट आउन थैंक यू माम हे यू, तुम लोग सेकंड यूर की हो ना? यस माम, मैं सिट की तैयारी कर रहे हैं इसलिए थोड़ा डीटेल्स में समझने आए हैं ओकी गुद, सिट आउन, थैंक यू माम ओकी स्टुदेंस, बिफोर गों तो नेक्स क्लास आउन वुद लाग तो चेक यूर नोट्स आप सब लोग प्रिपेड तो हो ना? यस माम पकाल आके देवाँ आप, प्लीज यू, गेट अप क्या चल रहा है? फिर्स, गेट आप अप मैं क्लास अपने अपने नोट्स यहां टेबल पर दग दो प्लीज, सुखरी, अब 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 यही उगी, कल मैं पकाले यहांगा आप मुझे आप ही चाहिये हर्शिता हाँ हाँ वाद इस गोइंग अब अब अचली अब फिर्स, गेट आउप मैं क्लास सब कुछ मेरी वज़े से हुआ कल मैं पक्का ले के आऊंगा I'm so sorry, please, please, maaf कर दो Sorry, sorry, हरशिता राम, फर्स्ट येर का स्टूडेंट भाई, तेरी प्रॉब्लम क्या है? अरे वही तो समझ में नहीं आ रहा है वैसे, तेरे और हरशिता के बीच में क्या है? क्या होगा भाई? उसने मुझे अपनी नोट बुक दी थी और मैं गलती से उसे लाना भूल गया था वैसे, आल्रेड़ी मैंने उसे अभी दे दी है अच्छा, मैं मान लूँ असल में क्या बात है वो बता मैं आपसे जूट क्यों बोलूँगा भाई बस इतनी सी ही बात है अब वो लड़की मुझसे बात क्यों करेगी हे राम हाई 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 हर्शिता, वो तुम्हारी नोट बुक मैं कल लाके दे दूँगा प्लीज हाई इस ओके, कोई बात नहीं, चाय पी होगे क्या ओके यह कैसे चे, क्या जिन्दिगी है मेरी जिन्दिगी एक्स्प्लॉर करने की वज़ा है हम यह एक्स्पेरिमेंट कर रहे हैं यार क्या यह ऐसे फूलेगा क्या यार अरे भाई यह सब हमें जरूरी है क्या तु एक काम कर, तु सिधा बस टेंड जा और वहां से अपने गाउं की बस पकड़ ले पकड़ने के बाद? करीम नगर उतर जाना उतरने के बाद? वो हमारा चाय वाला बंदा है न वो हमारे चाय की टपरी वाला बंदा है वही, उसके पास जाना उसका बिजनेस अभी बहुत अच्छा चल रहा है ये, देख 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 ओके? ये, ये हमें कॉमपेटिशन दे रहा है क्या? अरे उसकी क्या उकाद जो आपसे कॉमपेटिशन लेगा आप सिंयर हैं, आप उससे बहुत आगे हैं ए विंदा, तुम्हें और तुम्हारे बैज को सर बुला रहा हैं स्टाफ रूम में कौन सर प्रिंसिपल के अरे प्रिंसिपल नहीं भाई केमेस्ट्री लेक्चरर शिवा जी सर किसलिए अरे क्यों बुला रहा है मुझा पता सारा का मुझा ही करने के लिए कहते हैं का का मुगा यार है चल कर देखते हैं केमेस्ट्री के लेक्चरर से मिलते हैं जब तक हम केमेस्ट्री के मास्ट्र से मिलके आएंग ना तब तक इनकी के मेस्ट्री शुरू है जाएगी यार आहां यार चल आजा आहां यार सही खादू तु बिल्कुल अच्छा कराता है तेरी बात तो सही है बिल्कुल लेकिन ये एए चल साइड में चल के बात करते हैं कहां जारें तुम लोग सर हम तो आभी के पास आरे थे बुलिये सर क्या बात है ये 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 अलसो कम ये चलो अब कहानी मुझे मत सिखाओ जाकर अपने हिंदी टीचर को सुनाओ वो सुनेंगे मैं केमिस्टी का टीचर हूँ मुझे सब कुछ प्रेक्टिकल चाहिए होता है क्यों तु हाथ नहीं बांदेगा क्या आजकल क्लास में आना बंद कर दिया है ना आता तो हूँ सर लेकिन हम लोग फर्स्ट यर की क्लास में जा रहे हैं वही तो तुम लोग फर्स्ट यर क्लास में चक्कर लगा रहे हो यही तो मेरा फ्रस्टेशन है अनूश्री मडम की क्लास में क्यों जा रहे हो? वो क्या मुझसे अच्छा सिखाती हैं तुमें? ऐसा नहीं है सर, वो M.S.E.T. का एक्जाम आ रहा है न? तो डीटेल्स में समझने के लिए जाते हैं सर अच्छा, तो तुम लोग क्या सीख रहे हैं उनसे? वही सर, और्गेनिक कंपाउंड्स अरे, जब देखो तुम लोग हमारे कॉलेज के कंपाउंड में घूमते रहते हो तुम लोग और्गेनिक कंपाउंड सीखोगे और ये बात मैं मान जाओं चलो एक सिंपल क्वेस्टेन पूछता हूं हाँ मेनी टाइपस अफ कार्बन आर दे और और ये इतना सिंपल क्वेस्टेन में यादा तुम्हें सर मुझे पता है सर दोजा थ्री तैपस ताइमंड ग्राफ़ाइड और पुल्राइड वेरी गुड इस बार मा और रिक सिंपल क्वेस्टेन पूछता हूं पेंटेन हैस दे मॉलेकुला फॉरमूला C5H12 इस वाव मेनी क्वार्व जन बांट फाइब सेर त्वेल्ट ओल्स थेरा गां कौन सा इसजटना अगर सै इसप्टा पूछा ना तो मेरी थोड़ी इजट तो रख ले सेविंटीन सर अच्छा बेटे तुम्हें पता है क्या पता है सर सिक्स्टीन सर वेरी गुड राम, क्लास में आने के बज़ा यहां क्या कर रहे हो क्यों मेडम, यह सेकेंड यर का नहीं है क्या नहीं सर, यह लड़का फर्स्ट यर का है Most intelligent boy ऐसे बच्चों को तो हमें प्रोच्थान देना चाहिए इसलिए मैं इसे एक छोटा सा गिफ्ट देना चाहता हूं और वो भी आपके हाथों से शूर सर यह लो थैंक्यू मैम थैंक्यू सर अब तुम क्या देख रहे हो उयुद्ट पारकाश रोगनिक फैलोज चलो बाढ़ निकलो कितना अच्छा तू घर भात कर सकते है इसमें क्यां अच्छी कमपनी का डलवा था हिशा फजल्ग अंच्छी कंपनी का डलवाना जिससे पूरा हॉस्टल और एक हमारे पास होता हुआ, देखो, फोन कितना बढ़िया है, इसमें औप्शन्स भी बहुत है, दिखाते हैं, यह दबाओ गे तुझ यह ओन होगा, हालो, क्या है ये, हर्षिता, यह फोन, शर ने मुझे गिफ्ट दिया है, क्या, फोन, मुझे दिखाउ, मुझे दिखाउ वा, कितना बढ़िया है, रोज अपने घर फोन करूंगी इससे तुम्हारे घर में फोन है क्या? हाँ, है इसमें SIM नहीं है, कैसे करोगी? SIM नहीं है ठीक है मुझे दो, मुझे हास्टल जाना नहीं दूंगी, पहले मेरा नोटबुक दे दो, उसके बाद आकर लेना अरे ये नोटबुक की क्या कहानी है भाई अरे ये वो तो फोन ले गई हाई हाई ये लो तुम्हारी नोटबुक ले आया हूँ, लो रख लो बहुत दिनों की बाद मिल ली है, कोई बात नहीं, इस बुक की वज़े से हमारे बीच फ्रेंशिप हो गई सच कह रहे हो, मुझे भी इस बात की बहुत खुशी है ये क्या आज क्लास में कोई नहीं हाँ कोई आया क्यों नहीं अभी आट बज रहा है ना अच्छा ये बात है, हम क्लास में पहले ही आ गए है वन सेकेंड रहने दो, इसे दूम अपने ही पास रखो ये जुबान की बात है, नोट बुक दी ना, अब ये लो क्या रे, इतनी जल्दी कैसे क्लास में आ गया, कुछ परसनल है क्या ये वो फोन ही दर दे, आबे दे ना, ये बिंदा, फोन दे दू, क्यों दे दू फोन, ठीक है दे दूँगा, लेकिन बदले में तुम क्या दोगी, अच्छी, हेई, क्या बात कर रहे हो, मैनर्स नहीं है तुम्हें, नहीं है, तुम सिखाएगा क्या, चलो हर्षिता, हेई, बात कर रहा हो न, बीच में कहा जा रही है, हाँ छोड़ो, उसने पकड़ा तो बुरा नहीं लगा, तो मेरे पकड़ने पे बुरा क्यों लग रहा है, पहले उसको छोड़ने के लिए बोल, फिर मैं भी छोड़ दूँगा, हेई, क्या है बे, हेई, अरे, भाई, मारे से, च छोड़ो, क्या कर रहे हो, बस करो बिंदा, छोड़ो उसे, छोड़ो, अरे, छोड़ो उसे, क्या कर रहे हो बिंदा, छोड़ो उसे, मत नरो उसे, रुक जाओ, रुक जाओ बिंदा, बिंदा, क्या कर रहे हो, बिंदा, क्या कर रहे हो, बिंदा, क्या कर रहे हो, बिंदा, जाने दो क्या करें चोड़ों से पिंदा राम चोड़ों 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 मत लडाई करो चोड़ों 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 करता करें तुम लग वहां क्या कर रहे थे आठ बजे तुम लोग वहाँ क्या कर रहे थे मुझे जवाब चाहिए जब क्लास नौ बजे स्टार्ट होती है तो नौ दस, नौ पंद्रह और तुम मेंसे कई तो ऐसे हैं जो साढ़े नौ बजे क्लास आते हैं तो ये बताओ कि तुम वहाँ आठ बजे क्लास में क्या कर रहे थे तुम वहाँ जगड़ा क्यों कर रहे थे कमी सर हाँ, हाँ, ये देवी का मेडम आई है सर क्या है ये, क्या आज कल आप इस्टूडेंट्स को आठ बजे ही छोड़ देती है वो क्यों भाई, यह सब क्या हो रहा है ऐसी बात नहीं है सर तो कैसी बात है बताओ स्टुडेंट्स कहां जा रहा है, क्या कर रहा है इस बात के तुम्हें चिंता नहीं है बैठ कर फोन चलाते रहते हो क्या नाम क्या है हर्शिता सर और गाउं और तेरा करीम नगर करीम नगर सर करीम नगर राजमंदरी क्यों रहे बिंदा सर बात क्या थी साइलेंस इस नोट दान सर इतने सालों से कॉलेज की रेपिटेशन को बचाते आ रहा हो और तुम लोग पढ़ाई करने के बजाए लड़ाई जगड़े कर रहे हो क्यों चर्वी जादा हो गई है क्या मेरे बारे में पता है न अब ही क्या भी टीसी दे कर भिजवा दूँगा सिर्फ इतना ही नहीं कंड़क्ट सर्टिफिकेट में बैड लिख दूगा फिनिश जिंदिगी खतम लिख दू क्या सर हमें कुछ नहीं पता सर हम लोग वहां से जा रहे थे तो राम और हर्शिता पहले से ही क्लास में बैठे हुए थे और सर वहां ओके ओके I understand क्या कर रहे थे तुम लोग वहां सर मैंने हर्शिता की नोट बुक ली थी वो देने के लिए गया था हाँ सर क्लास के टाइम में भी दे सकते थे ना सुबे आठ बजे देना ही जरूरी था क्या कोई मुहरत निकाला था ये तो लड़का है तुम्हें क्या हो गया था सब के आने से पहले जब क्लास में कोई भी नहीं था तुम दोनों वहां क्या कर रहे थे तुम लोग क्या बात कर रहे थे हाँ मतलब I think something is going wrong ऐसा कुछ नहीं है ऐसा कुछ नहीं है सर We are just friends Just friends है Yes sir I can't believe that तुम दोनों के बीच में कुछ तो गरबड है ऐसा नहीं है सर कुछ नहीं है सर मैं इसे नहीं मानता हू कुछ नहीं है सर कुछ तो है सच में कुछ नहीं है सर Have something सर सच में कुछ नहीं है सर मैं कहे रहाँ ना कुछ है सच नहीं है सर हाँ है Yes है we have something हाँ हमारे बीच कुछ है मैं राम से प्यार करती हूँ राम से शादी करूँगी और राम के साथ ही मेरे बच्चे होंगे वाट क्या कर लेंगे सर आप ज्यादा से जबदा टीसी दे देंगे इन सब चीजों के लिए मैं तयार हूँ I'm ready for anything and everything सच में तो great है यार तुन उस लड़के को I love you नहीं बोला और सीधे प्रिंसिपल को बोल दिया वैसे भी प्रिंसिपल तुझे छोड़ेगा नहीं तु कहीं भी रह तुछ पर नजर जमाय रखेगा उसने क्या गलत किया है अगर कोई इतना जोड़ दे के बोलेगा तो जवाब तो देना होगा हर्शिता सच में तुम उस लड़के से प्यार करती हो बात ऐसी नहीं है हमने कोई गलती नहीं की है प्रिंसिपल हमसे जैसे बात कर रहा था देखकर मेरा खोन खौल गया हर्शिता पूछ कर कर रहे हैं या क्या सोच कर कर रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रहा सर बच्चों का जेनरेशन बहुत बदल गया है मैडम आज कल तो ये लोग क्लास में भी नहीं आते हैं सर ये देखिए आ गई आपकी बेटी हाँ कैसी हो अच्छी हो पापा मेडम और क्या हाल चलते हैं हाँ चलते हैं श reelो माईडम ओक सल सबाएशन कि अच्छी बदी हो गई तुमएट इससे हो गयी हूं पापा अच्छी रही नाजijn कि अची तरह से खाना खाना चाहिए न भरे स सर नमस्ते हां नमस्ते ये तुम्हारे पिताजी है हहां जी पढ़ाई चल रही है बहुत सारे काम है बाद में मिलते हैं यह आजकल की लड़किया मेरी समझ में नहीं आती है आई यहां पर पेड़ बढ़ गया है क्या हुआ पापा आप अजानक आ गए यह क्या बेटा तुम्हें पता नहीं है कल से तुम्हारी छुटियां है ना कॉलेज वालों ने फोन किया था अच्छा ऐसा है ठीक है पापा आप यहां बैठिये मैं हॉस्टल से जाकर परमिशन लेकर आती हूँ समान भी लेकर आजाओ भी ठीक है सार आपको प्रिंसिपल सर बुला रहे हैं प्रिंसिपल क्यों हम तो गाउं जा रहे हैं दस मिनट की तो बात है चल कर मिल लेते हैं ठीक है पापा आप जाएए मैं अभी लेकर आती हूँ समान आप दोनों कोई बुला रहे हैं चलो प्रिंसिपल सर अंदर मेटिंग में हैं आप लोग यहां बैठिए ठीक मैं अंदर देखकर आता हूँ आप बैठिए प्रिंसिपल सर को अभी मेटिंग में एक घंट आओर लगेगा अगर वेट कर सकते हैं तो बैठिया नहीं तो जाइए बाद में वो फोन करेंगे हम चले जाते हैं ओके पापा चलो अरे भाई लगता हो लड़की नहीं आएगी यार चलो चलते हैं बसका टाइम हो रहा है मुझे उस लड़की से बात कर रही है यार अगर उस लड़की को तुम पसंद हो तो यह बात तुम्हें बतानी चाहिए थी ना तो फिर उसने प्रिंसिपल को क्यों बताई शारत प्रिंसिपल पसंद होगा अब बावकूफ उसने मुझसे नहीं कहा है उसने प्रिंसिपल के सामने कहा कि मैं उसे पसंद हूँ अरे यार यह तीना आज है तिरी बंदी कहें है यह उसके बोरे में ऐसा मत बोल क्या यार चार दिन का प्यार और दोस्पे मार अच्छा है यह गीता वो तो कल ही चली गई कल मतलब यस्टेड़े यस्टेड़े हां राम उसके पिताजी आये थे उसे लेकर चले गए चली यार बहुत देख लिया जो होना था हो गया प्यार करेगा तू ए उटा पकड़ यह क्या होस्टल में कपड़े नी दोते हैं क्या चुटियां शुरू होने वाली थी पता है ना वो लड़के करते हैं लड़किया नहीं लड़का हो या लड़की इस घर पे तो यही है ना आपने सही कहा पापा बशपन से ही लाड़ प्यार से इसे बिगार दिया है अपने पापा ने क्या किया? जो किया है, इन्हींने किया है तुम्हारे साथ खेलने कूदने के चक्कर में इन्होंने अपनी नौकरी गवा दी अब इन्हें पता नहीं ये क्या करना है और रियल स्टेट वाले पीछे पड़े हैं छे? बापरे, कहीं प्रिंसिपल तो नहीं हेलो हाँ, हम पहुँच गए बस आधे घंटे में हम पहुँच जाएंगे बच गए कौन था? सीनू बाबू, करोपती का बेटा उनकी बेटी को देखने के लिए आ रहे हैं बताया था ना? सब लोग पहुच गए हैं, हम लोग अभी यही हैं मैं तो तयार ही है चलो, जल्दी करो हर्शी, हम एक गंटे में लटके आएंगे दर्वाजा बंद कर लो बाइ बाइ हम टू, फॉर, फाइफ, त्री, सिक्स यह करीम नगर में फोन तो लगता ही नहीं है हलो, बिनोज जी हैं क्या आप कौन? मैं हैदराबास से न्यूटन कॉलेज का प्रिंसिपल बात कर रहा हूँ हाँ, प्रिंसिपल हाँ हलो हलो आप कौन हो, कौन है, किस से बात करनी है राजमंद्री फोन लगाया था, तो यह चिन्नही कैसे कनेक्ट हो गया हाँ इस फोन से नानी को फोन लगा सकते हैं क्या? नानी के पास फोन नहीं है ना तो भिर पापा को करें क्या? बहुत पैसे लगेंगे, वो दुबई में है ना? इतना बैलेंस नहीं है इसमें भाया, भाया फोन आ रहा है कौन है? कौन है? हलो? हलो? हलो, कौन बुल रहा है? हलो, मैं अर्शिता बूल रही हूं कौन है बिटा? अच्छा आप बूल रही हूं अरे खाना तो जा कर जाए बाद में आके खाता हूं अरे कौन है फोन पर? फ्रेंड है मा हलो हर्शिता, कैसी हूं? मैं अच्छी हूं, तुम कैसे हूं? मैं भी अच्छा हूं हाँ, और बताऊ क्या बताऊ हलो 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 अरे राम, नया फोन है यह सिग्नल नहीं मिलता है अगर अर्जन्ट है तो मंदिर के पास जाकर बात कर लो क्या है हलो के राम इदर आ कहा जा रहा हूं तू कहीं दीजिए और पास वांधर के पास कहां से लिखा रहा है क्या बात है फोन तो मजब है भाया फोन दे दिजिए मुझे आजन किसी से बात निहीं तुने खरिदा यह तेरे बाप ने बेजा है प्र क्लिए लृव च gros दे लॉन आरोगेशान आरे इस कारें? अलो यदा राय खार नो केसी ओ आप शिए-टतनी यिद्रあ मुझे और सब्सकता है मुँआ, मुँआ, मुझे भी दोना बात करने के लिए कालिया के लिए के लिए बात करने के लिए अजया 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 पुँआूएएफ पुँआ姓 तुँआ फुँआ भुँआएवफ बहीं मुँआएएएप पोás गो हुआ जुड़ कि जि mínimo के जिता हुआ तुह by बा हुआ या को जुए कि या कि इिर खुए जा जुट लोग जुए थ़ंजे या जडित peculiar ठबड़र ठाल्च कोई citizenship ё तोन ए कोई फोन ए प्रण प्रण में वोन ए परत्से Mind प्रणा कोई प्राफ कि ए ख। फोन एंड एंड कोई ए है उई और वंदेश कमीने तरह कर जाना पीटा ठीक है बापा उतरते ही फोन करना गॉलिज पहुचते ही फोन कर दूंगी कुछ दिनों पहले प्रिंसिपल का फोन आया था उन्होंने तुम्हारे बारे में कुछ बताया मैंने ध्यान नहीं दिया तुम भी मत ध्यान देना समभल कर जाना मन लगा कर पढ़ाई करना ठीक है पापा भाई ध्यान रखना भाई पापा ए हरशिता क्या हुआ तुम अब तक कॉलेज क्यों नहीं गई वो मैं अभी अभी गाउं से आई हूँ बाद में चली जाऊंगी तुम अकेली गाउं से आई हो क्या सभी आज मॉनिंग में ही आये है वो लोग नहीं धके हैं क्या सब तुम्हाई तरह सोई हुए है चली जाऊंगी माम जस्ट रिलाक्स में चली जाऊंगी क्या कह रही हूँ समझ में नहीं आ रहा अब ही चलो प्रिंसिपल को पता चला तो तुम्हें घर भेज देंगे और तुम्हारी तरफदारी करने की मेरी भी हिम्मत नहीं है चलो चलो में कमें नाम में कमें नाम एए ओ तुम कौन सा सेक्षन है एए सेक्षन माम सेक्षन बदल चुका है गो टू सी सेक्षन सी सेक्षन पर हॉलिडे से तो पहले मैं यहीं बैठती थी माम बैठती होगी लेकिन यह प्रिंसिपल का ओर्डर है पर सारे नोट्स चेंज हो जाएंगे माम डोंट टॉक जाओ यहां से तुम लोग का क्या कहना है आरे तुझे एक बात बताता हूँ भाई उस लड़की का प्रिंसिपल को इतना कुछ बोलने के बाद तुम दोनों केवल फ्रेंडस हो यह कोई नहीं मानेगा इसलिए हम अपना अपना काम करेंगा तो अच्छा रहेगा हाँ यार इस प्यारवार से दूर रहते हैं लड़की है इसलिए छोड़ दिया नहीं तो चमड़ी उधेर देता इस मीटिंग का आयोजन इसलिए क्या गया है कि इतने सालों से हमारा ये कॉलेज इस स्थान पर है यानि नंबर वन कॉलेज है उसकी वज़े है ट्रस्ट माबाप का विश्वास और उसी विश्वास की वज़े से लोग दूर दूर से आकर हमारे कॉलेज में अपने बच्चों का एड्मिशन करवाते हैं यही हमारे कॉलेज का स्थेंथ है इसी वज़े से दिन बद दिन हमारी जिम्मेदारियां बढ़ती ही जा रही है तो इसी लिए हमारे कॉलेज में छोटी-छोटी बातों पर ध्यान देना चाहिए यह मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ लेकिन आजकल हमारे कॉलेज में डिसिप्लीन मुझे लगता है थोड़ा डाउन हो रहा है आपकी क्या राह है शास्त्री जी ठीक है सर तो आप सब लोग इस पर ध्यान देंगे यह सर इसलिए आप के लिए सौरी हम सभी लोगों के लिए स्टूडेंट्स के लिए कॉलेज के लिए टोटल डिवलप्मेंट डिसिप्लीन के लिए आज से मैं कुछ रूल्स बदल रहा हूँ महरबानी करके शायद वो आप लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है लेकिन मैं विनतिक करता हूँ कि आप सभी लोग इसे फॉलो करना और दूसरों से भी फॉलो करवाना क्या कहते हो यस सर तैंक यू यह अच्छा लगा ना ए बबलू क्या है यह मुझे इंग्लिश नहीं आती भाई पर मैटर बहुत सीरियस है तुम लोग खुद ही पढ़ लो सीरियस? यह बॉइस एंड गर्ल्स कुड नॉट टाक एट कोलेज मर गे हटो हटो रे ठोले क्या लिखा है इसमें? कुछ नहीं यार कल से लड़के और लड़के एक साथ घूम भी ने सकते और बात भी नहीं कर सकते साथ में घूमेंगे और बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्रिंसिपल का पारा हाई हो जाएगा सोचा था टेंथ पास करने के बाद कॉलेज जाके कॉलर खड़ा करके घूमेंगे पर यहां तो हमारी जेल जैसी जिंदगी हो गई है हम कॉलेज के लड़कों की कोई इज़त ही नहीं है या? हाँ भाई आपने सही कहा कोई इज़त नहीं है असल मैं कॉलेज के बारे में कुछ और ही सोचा था हमारे गाउं में शिवा कॉलेज ऐसा होता है वैसा होता यह बोलता था और यहां इनजॉय तो कुछ होता ही नहीं है अरे लड़कियों से बात नहीं कर सकते क्या? अरे यह सब इसकी वज़े से हुआ है मैंने क्या किया है? अरे प्रिंसिपल नहीं यह सब तुम दोनों के वज़े से यूत किया है पूरा कॉलेज परिशान हो गया है तो इसमें मैं क्या करूँ यार? एए कुछ नहीं यार अगर मैं उस लड़की से बात करूँगा और किसी ने देख लिया तो दिक्कत हो जाएगी यार भाई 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 प्लीज भाई प्लिस वाई समझे का और रास ये एक काम कर दे प्लिस यार प्लिस ये भी सुक्रने बार चलो चलते हैं बच्छार्या, अए में आफ Okay और ठामने पारिकी जैने रूड रहें यूजडाव यूज़े लिए लौट्गा यू झाया रहें आजबाव तार यूज़ें से again ठाउडार रहें? अभलार इस चालिए मुझे, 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 मुचे , मुषू, मुचे है वे, क्या चल्ट है, हम तो, कुछ निहीं, सेर I want to meet you meet me at admin office hey pass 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 बेटा हम जाये क्या हाँ ओक्या एंकल चालो हुँ हुआ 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 है कैसे हो तो एक्जाम से थोड़ी टेंशन हो रही है हम बात नहीं कर पारे बस इस बात के टेंशन है मुझे मुझे भी लेकिन एक्जाम कंप्लीट होने के बाद घर चले जाएंगे ना हां अगर सेकेंड यर भी खत्म हो गया तो इस स्कॉलेस से ही चले जाएंगे इस बात का दुख है मुझे उसके लिए भी बहुत टाइम है हां तुमसे एक बात पूछो पूछो ना तुम्हें मुझसे कुछ कहने का मन नहीं है है लेकिन क्या है बोलो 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 नहीं तुम पहले तुम बोलो लेकिन पहले तुमने बोल दिया ये तुम्हारे लिए सारे सब्जेक्ट कंप्लेट करना है कुछ भी नेगलेट मत करना हर बार की तरह हमारा कॉलेज नंबर वन की पोजिशन पर जी सॉरी सर हां सर प्लीज माफ कर दीजे से अग्रेशन में आकर मैंने आपसे वैसे बात की अब मुझे बोरा लग रहा है सर दुबारा आपको शिकायत का मौका नहीं देंगे सर प्लीज फॉर्गिवस सर सर क्या हुआ यार फीवर है भाई तो फिर कॉलज नहीं आएगा नहीं यहां पाऊंगा यार मेरे कच्छे कां थे अखल चुकाने क्लेड चोड़ा थे कच्छे कां में था इसलिह तो गाइब होग राइट मेरे कच्छा तुने पैना है क्क्यां थू हुं तू कर रहा है यह का कमब लोड़कर अभी तक सो रहा है कॉलेज नहीं जाएगा क्या फीवर है यार अच्छा यार इंडिया का वंडे मैच है नाच तो सच में इसको बुखार आया यार किर्किट फीवर वो कॉलेज नहीं आने वाला है तूस का अंडर वेयर पहन ले ची तेरी तो है मेरा कच्छा कहां गया यह श्यूंत अब चुपो मत मैं समझ गया बार से देखने से कोई मतलब नहीं अंदर आजाओ आज कल क्रिकेट के दिवाने बहुत हो गया भाई सब्सक्राइबी कमान इंग्न्न आज इंग इंग्न्न नए इंग्नद इस इस पर इटनक्राइब इडिए प्रिंस पले हैं तो सब को दर्वाजा बंद करके कुटेंगे मूँ बंद रखो और देखो स्षवरिस्य अलजा सर्थ कि अचचा थो से अच्छाओ, सकत माँ को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को अचाओ, सब्सक्राइब को अभ्या हुआ को के लिए यह संचिर्व गास माश्या यहां कि एफक्ति हुआ यह वह एंग आजिए लड़का है यह वह तो कि मैस क्षप नहीं हुआ है बैटो तैन दूलकर के आट होने के बाद क्या देखें सर अजीब लडका है यह अरे यार कि अच्व इसमेर श्तर मारे तो yeah क्या है जल्दी प्ताओ जलो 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 जल्दी यह से this is my palace यह इस तरह से क्यो बिख रहा हुआ है बॉइस हास्टल है ना ऐसा होता है तुम्हारा बेट कॉन सा है? वो रहा वैसे आज कॉलेज क्यों नहीं आए तुम? व्फ फिवड तो प्रशाच में ना? देखो ना? राम राम हरिशता हर्षेता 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 हाथ क्लाश ना? महाँ जाया वागे में बहुत अच्छा था में ना? राम वन हर्षेता मस अरा जह अर्षें फोस्तन है संदनख रेती है थम्म दकातो हर्षेता किसोर और भारा और अश्ट टिकिट लेतेञ को मैं बैठी ही अच्छी थी ना बहुत अच्छी थी ए कॉलज आ गया बस बस यही रोख दीजे दर लग रहा है ना हाँ डर लग रहा है पता नहीं क्या होगा चलो मैं तुम्मileen मि अचल आ से ए थाई कर talk ma यहीं क्या कर रहीị हए थाईय संहिए रहा है यहाई क्या क्या कर यहाई आ टुम्राय ए था था का यहाई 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 टुम्माइए था थाल प्क्तै का यह व्यू पाक्लो माई ता टूम्मैट जल्दी चाहओ आ सब्सक्राइब अपना हाथ दो जान मा सबस्क्राइब अरह वैसे चल्दी करो जल्दी आज़ यो पक्रोट मैं ठोड़ी कर देता हूँ इश तुझे फेस्ट चेवां टो थे संब देखाएं कि आ खाथ तुम्हें के का जा रहा है हां पता तुम्हें इससे क्या हर्षित और उटन जल्डियाओ राम उपर खीचो आजो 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 चल्दियाओ गो सब्सक्राइज चल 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 जलन दे चल शब कर साउ चाल सफ़ च्रीजित जानिटो सल उति हैं इंट चालो उस事श्व मोगादी जी जाना दो चालो मुझे जरओ पर शालो चालो मुझे जरओ जरो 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 अजोफ दोफ यूफ जोफ गल्बदा जब अ को कि पांटू जब शब वढ जब स्क्राइवlike new जब ऑनने जिख थो इखूँ झाँ का झाँ जइा قाु मुण तुख झार इस न्युट सबस्ट को जिए प्लग कराए करें ते द Originally. जिख ब जए वे। अजिंद के रहा है वह पर शक्रवरा है बारे सिर्केट कारेट यह जो करत MEं इसे गौश्व परूश्व में से तो ांट हुआ है इसे जो जो लाजुआ है अ कोई दरवाजा करकड आरा है देखना अदे यार किशोर उठना किशोर उठना क्या यार यह क्या यार वो लेडी सोस्टल का गेट लॉक हो गया है यार वैसे भी तुम्हें यहाँ ज्यादा देर रुखना नहीं चाहिए अंदर आजाओ वैसे तो इतनी देर तर क्या कर रहा था होस्टल का वाड़न चेक करने आता है पता है ना एक काम करो तुम दोनों अलग-अलग बैट पर चादर ओड़के सो जाओ अगर होस्टल वाड़न आकर देख भी लेगा तो सक नहीं होगा और वैसे भी सुबह पांच बजे गल्स होस्टल का तब कुछ मैंनेज करके भेज़ देंगे ठीक है ना पर चादर हटाना मत लेकिन तुम लोग हमें कुछ नहीं होगा हम उपर रहेंगे तुम लोग समल कर रहना है ठीक है चले रहा हुआ कि कुछ नहीं होगा अरे कैसा फाल तू लड़का ही है आधी रात को लड़की लेकर आ गया यार कोई बात नहीं अगर होश्टल वाटन देख लेता तो वो भी बात सही है यार कल तो एक्जाम है ना तुने पढ़ाई की है क्या ज्यादा होश्यार बनने की कोशिश मत कर अभी पढ़ाई करें क्या अगर अभी हम पढ़ाई करेंगे तो तू कॉलेज में और मैं स्टेट में फर्स्ट आऊँगा ज्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश मत कर यार हमें पास होना तो बस एकी रास्ता है माय पास question paper चोरी करें किया राम तुम्हें एक बात बताओ क्या बात है बताओ न मुझे नीन्द आ रही है सोजाओ क्या सोजाओ ओके गुद नाइट सोजाओ इससे तो हम पास हो जाएंगे यार पास नहीं होगे फर्स्ट आएंगे यहां पर तुम लोग क्या कर रहे हो कुछ बोलते क्यों नहीं क्या है यह क्या है यह इतनी हिम्मत उम्मत उम लोगो की कि मेरे कैबिन में चोरी कर रहे हो यह कब से कर रहो तुम लोग यह फर्स ट चलो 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 थम भब्लो चलो मेरे साथ हर्षिता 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 उटो कोई आया कोई दर्वाजे पे क्या करूँ यह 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 चुप जो इसके पीछे चल्दी चल्दी चाओ कि अन्दर जाओ रहा है अचिक दर्वाजा को ने मित्ता सबें के लगा अंग में इनका बैक बाहर फैग दो इनकी हिम्मत तो देखो, रात में प्रिंस्पल के केविन में आकर कुश्चन पेपर चोरी करते हैं, इनकी तो, अब तू सोच क्या रहा है, तेरा भी बैग बाहर फेगू गया, तो फेग, सर, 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 प्लीज, सर, माफ कर दीजे, सर, बदमाउश, क्या हुआ, हाँ, जल्हक, बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, हाँ, तुम्हारे दोस्त कोश्चन पेपर चुराते हैं, और दूसरा लड़की को लेकर आता है, वाट इस इसे क्या लॉच समझ के रखा है, सारी हदे पार कर दी, क्यों शरद, हॉस्टल में इतना सब कुछ हो रहा है, तो तू करता क्य है, आखों पर पटी बंदी भी है, क्या, अंदा है, क्या, शर्ट अब, मुझ से आवास निकालेगा, तो शरीर से जान निकाल दूँगा, अब तू क्यों रो रही है, ओ, सारी, डिस्टर्ब कर दिया न, इससे प्यार किया है, इससे ही शादी करूँगी, इससे ही बच्चे पैदा करूँगी, पर पता नहीं कब करोगी, लेकिन अभी तो, गुल खिला रही हो, चलो, चलो, सर, देविका मेडम, सर, ए, हर्शिता, तुम यहां क्या कर रही हो, यह फिल्म देखकर आई है, फिल्म? और यह अकेले नहीं गई थी, एक लड़के के साथ गई थी फिल्म देखने, ए, तेरी इतनी हिमत, ए, इन सब की वज़े तुम ही हो, मैं? यस, बच्चे कहां जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, यह जानने के जिमेंदारी तुम्हारी नहीं है, तुम लोगों को इसलिए रखा हैं ना, कि सोने से पहले सारे रूम स्ठीक से चेक करो, अकल नहीं है क्या? मैं अलट थी सर, डॉन्ट टॉक टू मच, हर महीने तनख्वा तो लेती हो ना, थोड़ा काम भी कर लिया करो, लेट्स मीट टूमोरो मिटिंग, ओके सर, तुछ में जरा भी अकल नहीं है, 18 साल की भी नहीं हुई, और लड़के के चकर में पड़ गई, अपने माबाप को बोलती तो शादी करके भेज़ देते, क्यों मेरी नौकरी खत्रे में डाल रही हो, चलो पांस सो स्टूडेंट्स, दो वाड़न, चार सेक्यूरिटी गार्ड्स, बीस लेक्चरर्स, एक प्रिंसिपल, एक इन चार्ज, दस अकाउंटेंट है इस कॉलेज में, लोग मेरे सामने खड़े होने से भी डरते हैं, ऐसे में तुम दोनों को मेरे खिलाब जाने के हिम्मत कहां से आ गई, हाँ? रात में फिल्म देखना, दोपहर में कॉलेज बंग करना, प्यार के नाम पर लड़कियों के पीछे भागना, मौका मिले तो लड़कियों के साथ होस्टेल में समय भी ताना, तुम लोगों ने मुझे समझ क्या रखा है? वाट आर यू थिंकिंग अबाउट में, हाँ? हाँ सर, आप जो कह रहे हैं, वो सच है सर. हमने जो किया है वो राइट है यह पर रॉंग है? वो हम नही जानते, लेकिन हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं सर, अगर जीएँगे, तो हम दोनों साथ में जीएंगे सर, नहीं तो साथ में ही मर जाएंगे सर, आप चाहे कोई भी आक्शन लीजे सर, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है वेरी गुड मुझे लगा था वो लड़की ही ऐसी है पर तुझ में भी बहुत हिम्मत है इसलिए तुम लोग कॉलेज में नंबर वन बन गये हो पढ़ाई में नहीं, प्यार करने में इस कॉलेज से निकलने वाले हर स्टुडेंट्स का अगर रिमार्क होगा कंड़क्ट में तो मैं बैड लिखकर साइन करता हूँ पर समझ नहीं पा रहा तुम्हारे लिए क्या लिखकर साइन करूँ हाँ, ओके तुम लोगों ने तो अच्छा काम किया है गुड कंड़क्ट लिकर मैं साइन करूँगा खुशी से जा कर जी लेना सर नमस्ते सर सर नमस्ते सर क्या बात है इतना अरजेंटली बुलाया क्यों? आपको आपकी बेटी ने नहीं बताया बहुत पूझा पर नहीं बताया सर कैसे बताईगी यह कोई अच्छा काम करती तो बताती न क्या किया है सर बताईए हमारी बेटी ने ऐसा क्या किया है आपने अपनी बेटी को यहाँ पढ़ने के लिए भेजा था न पर वो यहाँ क्या कर रही है यह पता है एक लड़के के साथ फिल्म देखती है और रंग्रलिया मनाती है आपकी बेटी यह क्या बात कर रहे हैं सर आप हमारी बेटी फिल्म देख रही है और रंग्रलिया मना रही है हमारी बेटी ऐसी नहीं है सर सही कहा आपने सही कहा हर माबापको अपने बच्चे मासूम ही दिखाई देते हैं उनके बारे में कुछ भी बोलो मानते नहीं है क्यों शरत देविका कुछ तो बताओ हाँ सच बात है हम आपसे जूट क्यों बोलेंगे कैसे संसकार दिये हैं अपनी बेटी को किसी से भी नहीं डड़ती है ये सबको उल्टा जवाब देती है जो मन में आए वो करती है ऐसे बच्चों की वज़े से कॉलेज का नाम बदनाम हो रहा है एक जबपर लगाऊंगा इसके आगे कुछ बोला तो किसके बारे में बोल रही है और क्या बात कर रही है इसलिए असल बात नहीं बताई अब बताओं क्या क्या आखिर में क्या हुआ है बता है आपकी बेटी ने क्या किया है पूरी एक रात तुम्हारी बेटी एक लड़के के साथ उसके रूम में सोई है मा मा मैंने कोई गल्दी नहीं किया है माम, बस प्यान किया है, माम, मेरी बात पर भरोसा कीजे, माम, सुनिए मेरी बात, प्यार किया है, प्यार किया है, कह रही है, अकल यह क्या तुझे, ये तुने क्या कर दिया, हमारे बारे में जरा भी नहीं सोचा, मत पारो इसे, मेरी बेटी गलती नहीं कर सकती, ये क्या कर द तुने बच्पन से तुझे पलकों पे बिठागे रखा था मैंने ऐसा कुछ नहीं किया बेटी गल्ती करती है तो मा को सुनना पड़ता है पर तेरे लिए तो तेरे पापा को सुनना होगा हमारी इज़त पिट्टी में मिला दी इसने मत मारू जो हो गया सो हो गया अब और मेरी बेटी ने भले ही प्यार किया होगा पर वो कभी मेरी इज़त पर आच नहीं आने देगी मुझे इतना भरोसा है मैंने उसकी परविरिश की है बच्चे माबाप को हमेशा प्यार देंगे ये पता नहीं मुझे लेकिन माबाप अपने बच्चों को हमेशा प्यार करते ह रहेंगे वो जिससे प्यार करती है मैं उसकी शादी उससे नहीं करवाऊंगा क्या है लेकिन हाँ बस थोड़ा टाइम चाहिए मुझे आप लोगों की बाते मान कर उसे गलत मान लू इतना ना समझ नहीं हूँ मैं वो मेरा घुरूर है सर चलता हूँ सच में आपका प्यार बहुत महान है लड़कियों के पैदा होने से दुख्य होने वाले पेताओं को तो देखा है लेकिन बेटियों से इस तरे प्यार करने वाला मैं पहली बार देख रहा हूँ जल्दी कीजिये जल्दी बाइसाब आपका बैक उठाइए लेजाए जल्दी जल्दी चलो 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 भाई कोण पली निउटन कॉलेज सुनिये अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपके साथ चल सेकता हूं आप क्यों तकलीफ कर रहे हैं सर बेटी के गहरे प्यार के बारे में बताया पिता को देख लिया तो बेटी को भी एक बार देखने का मन है वहाई चलो भाई यहीं पर भाई रोख दो रोको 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 यहलो रख लो कैसा लगा सर कॉलेज है कॉलेज दो बात बढ़ी आइसा है मेरी बेटी यहीं पड़ती है आये आये अरे सुनो नमस्ते सर हाँ नमस्ते कैसे हैं आप मेरी बेटी को बुला दो मुझे उससे मिलना है अचा ठीक है सर आप वहाँ पर बैठिए हाँ ठीक है आये सर कोई बात है सर हाजकर स्टूडेंस में कोई डिसिप्लीन ही नहीं है मैडम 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 नमस्ते अब कैसे नमस्ते सर कैसे हैं आप ठीक हूँ मैडम हर्शिता को भेज दीजे ना उससे मिलकर चला जाओंगा एक बार बुला दीजे ना यहां यह बहुत समय हो गया मैडम ठीक है सर मैं बेशती हूँ आप बैठिये आप बैठिये मैं बेशता हूँ ठीक है चलिए बैठिये अब कर दो क्लास तुमें ने ले लिये हैं अरे सर सर नमस्ते हैं मैं हर्शिता राजबंदरी की लड़की है हर्शिता के पिता जिना आप ठीक है ना बढ़िया हूँ सर मेरी बेटी को बुला देंगे सर उससे मिलना है मुझे बहुत देर हो गई हमें आयो हुए आपकी बेटी हां ठीक है आप यहाँ पर बैठिए मैं भेढ़ता हूँ अजीप मुसीबत है अदा यह बहुत अच्छे टीचर है लगता यहाँ आपकी जान पीन पेचान बहुत अच्छी है मैं जब- questeं आता हूँ सबसे ही बात कर लेता हूँ ना इसीलिए यह सब क्या हो रहा है आपने इतने लोगों को का लेकिन किसी न आपके बेटी को नहीं बुलाया बुज़ुर्ग इंसान को इतनी देर इंदजार करवा रहे है इन लोगों में थोड़ी भी अकल नहीं बचिए क्या आज है आप रुकिए मैं डारेक्ट प्रिंसिपल से बात करके आता हूँ ठीक है मैं भी आता हूँ ने ने आप रुकिए नमस्ते सर नमस्ते मैरा नम रमेश है यहां पर हमारी बेटी पड़ती है बैठ जाए थेंक यूँ एक बार मैं उससे मिलने आया हूँ देकिन कितने लोग को काउ से किसी ने नहीं बुलाया आपकी बेटी नाम क्या है मेरी बेटी मतलब वो वो मेरी बेटी नहीं है, वहाँ जो बैठे है न वो देखे, उनकी बेटी है हरशिता है क्या? हाँ सर, राजमंदरी जी की लड़की है क्या हुआ सर? प्लीज एक बार बुला दीजे न, बस थोड़े दिर बात करके चले जाएंगे अगर होगी तो बात करोगे न नहीं है मतलब, क्या हुआ सर? कहां जा रहे हो राम, यहां इतना कुछ हो रहा है और तुम मुझे बिना बताई जा रहे हो, हमने सिर्फ इसी लिए प्यार किया था क्या? सॉरी हर्शिता, मुझे छोड़ दो, मुझे जाना होगा राम, यहां पर सबका कहना है कि मेरी गलती है, यह मेरी अकेले की गलती है प्रीज, मुझे जाने दो राम, बिना जवाब दिये जा रहे हो तुम, हम खामोश हैं, इसी लिए हमें गलत ठहराया जा रहा है राम प्रीज, राम, माच जाओ, तुम्हारे विरा मैं जी नहीं पाऊंगी माच जाओ राम ठी, शर्म नहीं आती, बढ़ने के लिए बेजा था तुम इसके प्यार में पढ़ गई यह सब क्या है हरशिता, बच्पन से तुम्हें पलकों पर बिठा कर रखा हमारी इज़त दिलाम करने के लिए नाजों में रखकर तुम्हारी परवरिश की इसलिए तुम मुझे ये तखलीव दे रही हो मैं अपने गाओ में सिर उढ़ा कर इज़त से कैसे जी पाऊंगा यहां इतने सारे बच्चे उन में से किसी एक ने भी ऐसा नहीं किया और तुम मेरी बेटी होकर ऐसा कर रही है बहुत हुआ, जाओ, अपना सामान लेकर आओ, पढ़ने की ज़रुवत नहीं है जाओ मैं तो तेरी थी, तो सुन लेना किसमत ये कैसी अपनी आरा देखो न जाना, दिल ये मानेना ऐसे न जाओ, रुक भी जाओ ना मैं तेरी थी, ना रहने सकती एक पल भी, अपना ताजने ने सकती आखे नम ना हो, सुन ले आरा यो दोर न जाना, ओ मेरी जाओ मैं तो तेरी थी, तो सुन लेना किसमत ये कैसी अपनी आरा देखो न जाना, दिल ये मानेना ऐसे न जाओ, रुक भी जाओ ना मैं तेरी थी, ना रहने सकती एक पल देखो तो जी ने सकती पल देखो तो तो जाओ पल देखो तो जाओ हुआ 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 МУЗЫКА हुआ hem चलो यार चलो आजाो हर्चित वेल्णी सुझ मेरत लो, चलो, चलो, चलो. चलो, चलो, चलो. अरे, यह क्या कर लिया? काथ दोई तू नहीं सुझे कैसे तुझे बोलू तू लोट गया क्या अब कर दू कि तू लोट गया तू ना जा ले कैसे रहेंगे काहां तुझे ढू दू कोई एबताई ना ए तार जाने ना किसी कि वे ए पाथ कोई कि वेए शुझे पाथ कोई कि वेए शुझे मची तू एम उनकी बेटी मर गई है ये बात उनको पता नहीं है क्या उनकी आखों के सामने ही उनकी बेटी की मौत हो गई इसलिए उनकी मानसिक इस्थिती बिगड़ चुकी है वो इस भ्रह्म में हैं कि उनकी बेटी जिन्दा है इसलिए वो कॉलेज की छुटियों में अपनी बेटी को ले जाने के लिए यहाँ पर आ जाते हैं यह सब उस लड़के की वज़े से हुआ न वो उसे धोका दे कर चला गया इसलिए उसने आत्मत्या कर ली नहीं सर उसकी मौत का एक लौता कारण वो लड़का नहीं है सर हम सब उसकी वज़े हैं खास दोर पर मैं मैं उनके प्यार को समझ ही नहीं पाया जाने से पहले तुझे एक बात बताता हूँ असल में तू यहां क्यूं आया है तेरे माता पिता कितनी परिशानी उठा कर तुझे पढ़ा रहे है तुने इसके बारे में कभी सोचा है वैसे भी तुझे लड़कियों के अलावा कुछ सोचने की फुरसत ही कहा है जो उनके बारे में सोचेगा घर में तेरी मा बहन किस हालत में जी रहे है इसके बारे में तुझे कुछ पता है दुबई से तेरे पिता जी उन्हें कितने दिनों से फोन नहीं किया है ये तुझे पता है उन्होंने एक बार दी क्यों फोन नहीं किया इसके बारे में कभी सोचा है दुबई में तेरे पिता की मौत हुए दस दिन हो चुके है ये आप क्या बात कर रहे हैं सर मेरे पापा मर नहीं सकते हैं मर चुके हैं तेरे पापा की लाश को यहां लाने के लिए उनके पास पैसे नहीं है इस बात से वो कितने परिशान है इसका तुझे एसास भी है चोटी सी घलती करने पर भी मैं पैरेंट्स को बुलाता हूँ और तुने इतनी बड़ी घलती की है फिर भी वो यहां नहीं आये है और मैंने यहां उन्हें क्यों नहीं बुलाया तुझे पता है उसकी वज़े है तेरे पिता की मौत और ये बात तुझे पता चलेगी तो तू कहीं एक्जाम में डिस्टर्ब न हो जाए इसलिए तेरी माँ ने कहा कि उनकी लाश आने तक उसे मत बताना मुझे माफ कर दीजिए सर मुझे माफ कर दीजिए मैंने गलती कर दी सर मुझे ये प्यार व्यार के चकर में नहीं पढ़ना सर मुझे बस अपने गाउ जाना है सर मुझे जाने दीजिए मुझे अपने गाउ जाना है सर प्लीज मुझे जाने दीजिये सेर बहुत कठोर बरताव किया है मैंने बहुत परिक्षाएं ली है मैंने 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 सोचा कि सुधर जाएंगे वो लोग लेकिन इस तरह से जाम दे देंगे ये नहीं सोचा था कभी नहीं सोचा था वो जाम दे देंगे बहुत पहले ही मर गई वह लेकिन जब जब मैं उसके पिता को देखता हूँ मैं तब तब मरता हूँ सर तब तब मरता हूँ मैं ठीक है सर मैं चलता हूँ हुआ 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 हु हेलो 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 सर नमस्ते कैसे हैं सर मेरी बेटी अभी तक नहीं आई कॉल कर रहा हूं तो फोन नहीं लग रहा है सर बेटी परिक्षा की तैयारी कर रही है तो उसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए हो परिक्षा की तैयारी कर रही है तब डिस्टर्ब नहीं करूंगा वो अच्छे से पढ़ना है उसे, सर, बेटी के लिए कुछ मिठाईया लेकर आया हूँ, उसको दे दूँगा, मन लगा कर पढ़ने के लिए कहिएगा, मैं चलता हूँ, बसका टाइम हो गया, सर, आप आएंगे, आप जाएंगे, चलता हूँ सर, मेरी बात मान कर यह चले जाते हैं, पता नहीं, आखिर ऐसे कब तक यह जिएंगे, इनको ऐसे ही जीने दीजिए, सर, इस दुनिया से विरक्त होकर, अपनी बेटी की दुनिया में, आएंगे, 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 आएं